मित्रों आजिके बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 22 नवंबर 2020 का दिन ब्रिशभरासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आजिके दिन आपके जीवन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 22 नवंबर 2020 के पंचांग के बारे में आजिति थी है अस्ट में नक्छत्र है धनिस्ठा पक्छ है सुकल पक्छ दिन है रभी वार आजिके दिन सुर्य उदे का समय है छे बजी के उन्चास मिनट में सुर्य अस्थ का समय है पांच बजी के चौबीस मिनट में रितू है हे मन्त आजिका दिन काल है दस घंटे 35 मिनट तेरह सिकेंड का महिना है कार्तिक आजिके दिन सुब्ह समय सुरू होता है 11 बजी के 35 मिनट एम से 12 बजी के 30 मिनट पीम तक अशुभ काल सुरू होता है 4 बजी के 42 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 4 बजी के 5 मिनट पीम से 5 बजी के 24 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आजिका पंचांग मित्रों आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के अंत में आजिके दिने का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली आंक है तो आप उसे भी देखें मित्रों आप में से जो भी जातक जो भी दरसक नोकडी करते हैं जोब करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके नोकडी के छित्र में आपके बोस या आपके सिनियर के दोरा आपको जो भी काम दिया जाए आपको जो भी टस्क दिया जाए तो उस काम को मेहनत इमानदाडी और एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना होगा क्योंकि आने वाले समय के दोरान अगर आप ऐसा नहीं करते हैं अपने नौकडी के छित्र में अगर आप कोई भी लापडवाही करते हैं तो आपका समय आपका भाग्य आपका साथ नहीं देगा दोस्तों आने वाले समय के दोरान अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कौन से आपका समय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार है मित्रों आने वाले समय के दोरान आपको महसूस होगा कि आपका जीवन साथ ही आज से बिहतर पहले कभी नहीं हुआ था और इस कारण से आने वाले समय के दोरान आपका दामपत्य जीवन बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार होगा मित्रों आने वाले समय से पहले अगर आपके कामकाजि में आपके काड़ च्छत्र में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय के दोरान उस पड़ेसानी को आपको खत्म करना होगा क्योंकि आने वाले समय के दौरान इस काम को करने में आपका समय आपका भाग्य आपका शाथ अबश्य देगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा तोटका भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक क्या है मित्रों आज आपके लिए भग्य साली रंग है हरा और फिरोजी आज आपके लिए भग्य साली अंक है चार यनी की फोर मित्रों आने वाले समय के दौरान अपने समय को बहतर और शांदार बनाने के लिए आपको अपने इश्टदेब की पूजा करनी होगी अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत जियादा बहतर और शांदार होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप वाटसेप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर हर जगा से यर कर दें धन्यवाद